आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताने जा रहा हूँ कि करी पत्ते को हम घर में गमले में कैसे उगाएँ बीजों से। तो काले काले बीज ये दिख रहे हैं आपको, मैं डंठल लगा हुआ इनको तोड़ लीजिए डंठल को और पानी में इनको भिगो दीजिए और क्या होगा कि इसका गूदा बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो ये देखिए बीज से मैंने इसको उगा लिया और इसमें देखिए दो कॉटिलिडन दिख रहे हैं हरे हरे, जिनके अंदर खाना भरा हुआ है। इनसे ये अपना भोजन ले लेते हैं और ऐसे करके बड़े नए नए पौधे निकल आते हैं। देखिए गमले के अंदर निकल आए। धूप हो नहीं हो आपके घर में कोई बात नहीं, बिना धूप के भी ऐसे ही निकल आते हैं। हल्की सी लाइट ही इनके लिए काफ़ी है। तो गमले में देखिए बहुत सारे ये निकल आए और इनको आपको बाद में सबको अलग अलग कर देंगे। तो ऐसे करके हम पौधे को उगा सकता है। तो सबसे पहले क्या करें, दो आलू ले लें, जैसे मैंने यहाँ लिए, इनको छील लें और आलू छील के इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लें और एक केले का छिलका ले लें। तो केले के छिलके के अंदर और आलू के छिलके के अंदर बड़े सारे गुण हैं जो करी पत्ते को अच्छी तरह से उगाने में सहायता करते हैं विशेषकर। तो ये करी पत्ते के लिए बनाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हम कैसे तैयार करें। तो ये देखिए छोटे छोटा मैंने इसको काट दिया, केले के छिलके को भी काट लिया और आलू के छिलके को भी काट लिया और हाथ से इनको उठा के धीरे से अब इनको 250 फिफ्टी एम एल वाटर ले लीजिए, पैन के अंदर उसमें डाल दिया। 250 एम एल पानी के अंदर इसको डाल दिया और नीचे से इसको लाइटर से हमने गैस जला दी। अब धीरे धीरे ये उबलता रहेगा, लगभग 10 मिनट के बाद इनका पानी का रंग बदल जाता है। पानी का रंग अभी देखिए अभी बिल्कुल साफ़ है, बाद में धीरे धीरे करके ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा। और इनको उबलने दीजिए, करीब 10 मिनट तक उबलता रहे, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे गुण हैं, पोटेशियम है, फास्फोरस है, नाइट्रोजन है, तीनों चीज़ें होती है केले के छिलके के अंदर भी और आलू के छिलके के अंदर भी, एन पी के बोलते हैं। और ये तीन ही फर्टिलाइज़र हमें प्राकृतिक फर्टिलाइज़र चाहिए। तो देखिए पॉइंट फाइव तो इसमें नाइट्रोजन है, पॉइंट वन इसमें फास्फोरस है और पॉइंट वन पोटेशियम है। तो ये बहुत अच्छा एक तरह से फर्टिलाइज़र बन जाता है घर में। तो बस इसको उबल गया ये दस मिनट के बाद धीरे धीरे ठंडा कर लिए और इसको ग्लास के अंदर छान लीजिए। और इस तरह से आपका ये फर्टिलाइज़र बन जाता है ऑर्गेनिक, प्राकृतिक जैविक खाद बन गई, एक तरह से लिक्विड उर्वरक बन गया आपका ग्लास के अंदर। अब इसको ठंडा होने दीजिए। जब ठंडा हो जाए तो ये आपको गमले में डालना है। जैसे ही गमले में डालेंगे इसको, अभी ये ठंडा हो रहा है धीरे धीरे, जब ठंडा हो जाए तो इसको धीरे धीरे गमले में डाल दीजिए। जहाँ जहाँ पौधे हो रहे हैं, देखिए इन पौधों को मैंने सबको दूर दूर कर दिया।
गमले के अंदर और बड़ी अच्छी तरह से ये हो रहे हैं, हरे हो गए हैं खूब। हालांकि धूप नहीं आती, जिन घरों में धूप नहीं आती वहाँ भी इनको उगाया जा सकता है। और धीरे धीरे करके जो आपने अभी लिक्विड उर्वरक बनाया था, जैविक खाद जो बनाई थी, धीरे धीरे करके इसमें डाल दीजिए। एक हफ्ते में आपको एक बार डालना है बस, डेली नहीं। एक हफ्ते में डालिए इस तरह से और देखिए कितनी जल्दी इनकी ग्रोथ बढ़ती है। तो इस तरह हम इनकी केयर कर सकते हैं। अब इसको छोड़ दें ऐसी। ये देखिए अब दिखा रहा हूँ मैं आपको, खूब काफ़ी बड़े हो गए अब इनमें एक कीड़ा लग गया है। अब इसकी केयर हम कैसे करें? ये जो कीड़ा देख रहे हैं आप, इसको कहते हैं बग, कहते हैं बग। इसकी प्रोबोसिस होती है, एक सुई जैसी होती है, इसको छेद के ये पत्ती में से रस को चूस रहा है। अब इससे कैसे छुटकारा पाएँ? ये घरों के अंदर बहुत आ जाता है, तो लोग पूछते हैं कि इसको इससे छुटकारा कैसे पाएँ। तो ये जो बग है, इस बग का ये बेबी है, निम्फ है, छोटा सा निम्फ है। तो अभी इसके पंख नहीं निकले, देखिए हाथ के ऊपर मेरे चल रहा है, ऐसे मैंने इसको पकड़ लिया। अब इसको कैसे मारें? ये देखिए baby bug is resting on curry patta, इसे कहते हैं मार्मोरेटेड बग कहते हैं। ये उड़ नहीं सकता, उड़ नहीं सकता अभी क्योंकि ये बेबी है। तो अब ये देखिए उल्टा कर दिया मैंने यहाँ पर, तो आपको दिखा रहा हूँ कि देखिए इसकी छः टांगें हैं और इसके आगे मैंडिबल्स नहीं है, इसके प्रोबोसिस एक ट्यूब जैसी होती है जिससे ये पत्तियों में छेद करके ये रस को चूसता रहता है और पौधे को बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाता है। अब ये देखिए कोशिश कर रहा है सीधा होने की, ये देखिए इसकी पहचान है। इसके एंटीना में देखिए दो दो धारियाँ हैं, टांग के ऊपर भी एक सफ़ेद धारी है, एंटीना में दो दो धारियाँ हैं, ये इसकी पहचान है। तो अभी ये उड़ नहीं सकता, लेकिन यह बहुत ज़्यादा तगड़ा पेस्ट है इस करी पत्ते का। ये डैमेज कर देगा, सारा आपका करी पत्ता ख़राब कर देगा, तो ये घरों में आ जाता है। अब इसका देखिए ये एडल्ट है, एडल्ट ये बड़ा कीड़ा है इसका, ये देखिए दिखा रहा हूँ क्लोज़अप, ये बड़ा कीड़ा है, इसे कहते हैं मार्मोरेटेड बग कहते हैं, मार्मोरेटेड बग कहते हैं इसको। और ये देखिए पूरा एडल्ट है, इसके पंख भी हैं, तो ये आके वहाँ पर बैठ गया होगा, इसने अंडे दे दिए होंगे, फीमेल ने अंडे दे दिए होंगे, उसमें से ये बेबी बग निकल आए हैं। तो ये एडल्ट बग भी नुकसान कर रहा है और बेबी बग भी इसको नुकसान कर रहा है। तो ज़्यादातर घरों में ये कीड़ा लग जाता है। इससे छुटकारा पाने के लिए मैं आपको तरीका बताऊंगा कि कैसे हम करें। ये देखिए ऐसा पकड़ के, ये देखिए उल्टी साइड में नीचे बैठा रहता है, आपको दिखाई भी नहीं पड़ेगा। धीरे से इसको पकड़ लीजिए और इसको मारना तो बड़ा गंदा लगता है, तो एक स्प्रे आती है, मैं बताऊंगा आपको आगे चल के, वो हमें स्प्रे बनानी है, लिक्विड बनाना है और उससे इसको हम बड़े आराम से मार सकते हैं।
तो देख लीजिए, पहले आप पहचान कर लीजिए, देखिए कैसे ये दिखाई पड़ रहा है। ये देखिए चूसने में बिज़ी है, पत्तियों को अच्छी तरह चूस रहा है। तो आगे से क्या होगा कि जो बिल्कुल अभी यंग पत्तियां जो अभी भी निकली हैं, ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे क्लोज़अप देखिए, ये जो यंग पत्ती निकली है ये काले रंग की हो गई, ये सूख गई थोड़ी सी। अब ये हाथ के ऊपर चल रहा है फिर से देखिए आप। और ये देखिए पत्ती के नीचे छुपा हुआ बैठा है, करी पत्ते के ठीक नीचे ये बैठा हुआ है। यहाँ पे देखना बड़ा मुश्किल है, इसलिए आपको सावधानी से शुरू में बिल्कुल आपको लगभग रोज़ ही आपको देखना है, खासकर अक्टूबर के महीने में ये कीड़े बहुत निकलते हैं। अब ये मार्बलेटेड स्टिंक बग कहते हैं इसको, क्योंकि ये इसको जब आप पकड़ेंगे तो थोड़ी सी बदबू छोड़ता है, इसलिए कहते हैं स्टिंक बग। अब देखिए ये बैठा है यहाँ पर। अब हमने क्या किया, इसके ऊपर एक लिक्विड डालने की कोशिश में हम, अभी मैं बताऊंगा आपको, ये इससे ये फ़ौरन तुरंत मर जाएगा। देखिए छह टांगें दिख रही हैं साफ, और कैसे ये सक कर रहा है। तो क्या करें, हंड्रेड एम एल पानी ले लें और उसमें फिफ्टी एम एल लिक्विड सोप मिला लें और टेन एम एल वाइट विनेगर डाल दें, दस एम एल सफ़ेद सिरका डाल दें और फिफ्टी एम एल लिक्विड सोप पानी के अंदर आपको मिलाना है, हंड्रेड एम एल पानी मिलाना है। और ये कॉलिंस की बॉटल है, इसके अंदर मैंने भर लिया। इसमें नीला रंग क्यों दिख रहा है, क्योंकि जो लिक्विड सोप है वो हल्के नीले रंग का है। अब इसको आपको स्प्रे करना है, ऐसे करके स्प्रे करिए। देखिए मैं कर रहा हूँ, जैसे ही मैंने किया स्प्रे तो ये बेहोश हो गया। अब ये गिरने वाला है। ये देखिए लाल रंग का सर्कल मैंने दिखा दिया यहाँ पर। अब ये नीचे आपके गमले में ही गिर जाएगा और मर जाएगा। हाथ से पकड़ के भी इसको आप बाहर फेंक सकते हैं। तो ये लिक्विड सोप जिसमें विनेगर मिला हुआ है, बहुत अच्छा एक उपाय है इसको मारने का। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए मैंने पकड़ लिया इसको, ये निम्फ निकल आया और ये मर गया, टांगे चला रहा है, ये बाद में फिर ख़त्म हो जाएगा। तो ऐसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। धन्यवाद।